Hello everyone, welcome to agriculture Adda247. तो आज शाम के सात बज चुके हैं, हम लोग यहाँ पे उपस्थित हो चुके हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। तो गुड इवनिंग आरसी, चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास और देखते हैं आज क्या पढ़ने वाले हैं। आज हम लोग थंबनेल में देख रहे हैं तो थंबनेल पे दिखा हुआ है कि आ, आपका पोमेग्रेनेट, क्या लिखा हुआ है? आपका पोमेग्रेनेट लिखा हुआ है। और धीरे धीरे कल के हम लोग कितनी 24 क्लासेस 23 क्लासेस पढ़ चुके हैं। आज हमारी जो है ट्वेंटी फोर्थ क्लास है आपके फाउंडेशन बैच में। धीरे धीरे करके हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। और कौन सी क्रॉप, आज हम लोग अपनी 24 क्रॉप की तरफ पहुंच रहे हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। ठीक है, शुरू की जाए अपनी क्लास। चलिए आज की अपनी क्लास है, चलिए शुरू करते हैं। जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए बच्चों, फटाफट कमेंट करिए और उसके बाद हम लोग फिर शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। आज हम लोग पोमेग्रेनेट पढ़ेंगे। क्या पढ़ने वाले हैं? पोमेग्रेनेट पढ़ने वाले हैं। और आप लोग सेशन को जल्दी से शेयर कर दीजिए ताकि और भी लोग जुड़े हमारे साथ, फिर हम लोग आगे की बात करते हैं। तो जैसा कि आपको दिख रहा होगा पोमेग्रेनेट, तो पोमेग्रेनेट के बारे में हम लोग आज पढ़ेंगे। किसके बारे में? पोमेग्रेनेट के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, ये कलर थोड़ा सा लाइट है बच्चा, चलिए ये देखते हैं। ठीक है, ये दिख रहा है? हाँ, ये थोड़ा सा दिख रहा है। चलिए ठीक है, तो सेशन को एक बार आप लोग शुरू शेयर कर दो और शेयर करने के बाद फिर जो भी आपके टेलीग्राम वगैरह है, व्हाट्सएप है, जो भी आपके ग्रुप हैं उन ग्रुप में शेयर कर दो। फिर हम लोग शुरू करते हैं आज का सेशन। ठीक है, आज हम लोग पोमेग्रेनेट पढ़ेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके बनते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के। जो इसका बोटेनिकल नेम है वो आपको मालूम है कि इसका नाम जो होता है वो प्यूनिका ग्रेनेटम होता है। क्या होता है? प्यूनिका ग्रेनेटम होता है, सबको पता है I think, आप लोग आ, आपको जानकारी होगी। फैमिली प्यूनिकेसी, यहाँ से तो क्वेश्चन नहीं बनता है, क्वेश्चन जो बनता है वो ओरिजिन से बनता है। क्यों? क्योंकि मोस्टली आपने जो इसका ओरिजिन प्लेस है ईरान है। कहाँ पे है? ईरान है। और ईरान आपने जनरली कहीं पे आ, किसी और क्रॉप का जनरली आपने सुना नहीं हुआ। ठीक है, सुष्मिता गुड इवनिंग बच्चा। ठीक है, तो जनरली आपने ईरान सुना नहीं है। ईरान का पुराना नाम पर्सिया है, इसीलिए कहीं कहीं आपको पर्सिया भी लिख के दे देता है। तो इससे आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि वहाँ पे पर्सिया अगर लिख के दे देगा या पर्सिया किसी किसी बुक में आपको पर्सिया मिलेगा, कहीं कहीं ईरान मिलेगा, तो कन्फ्यूजन हो जाता है। ठीक है, इसलिए आप ध्यान रखेंगे कि जो पोमेग्रेनेट है उसका सेंटर ऑफ ओरिजिन जो है वो कहाँ पे है? वो आपका ईरान में है। ठीक है, अब देखो अभी हम लोग इसमें पढ़ रहे हैं जैसे कि आप लोग सोच रहे होंगे कि इसमें डिजीज़ की क्रॉप्स नहीं कराई जाती हैं, पेस्ट नहीं कराए जाते हैं, तो जो मैम आपकी पैथोलॉजी पढ़ाती हैं वो आपकी डिजीज़ वाला पोर्शन जो है वो सारा कवर कराएंगे, ठीक है। इसलिए आपका डिजीज़ का पोर्शन इसमें नहीं रहता है, क्योंकि समय का हम लोग उतने पास इतना हम लोगों के पास समय नहीं रहता है, जिसकी वजह से आपका ये नहीं हो पाता है। लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, हम कोशिश ये कर रहे हैं कि आपका जो क्रॉप है उसका ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट आपको डिलीवर हो, ठीक है। गुड इवनिंग रंजीत, चलिए गुड इवनिंग साहिल, बहुत अच्छी बात है आप लोग जुड़ रहे हो अब, ठीक है। एक बार सेशन को और शेयर कर दीजिए ताकि और भी लोग हमारे साथ जुड़ सकें, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं, आगे बात करते हैं किसकी, आगे बात करते हैं अब Pomegranate के बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कर लेते हैं। Pomegranate was introduce into India from Persia और अफगानिस्तान। कह रहा है कि भारत में जो Pomegranate आया वो कहाँ से आया, ठीक है। हाँ शबनम, शबनम राजपूत गुड इवनिंग बच्चा, ठीक है। आज तो नाम आपका सही लिया है ना, हाँ। तो जो आपका Pomegranate है वो पर्सिया यानी कि अफगानिस्तान ईरान वाला जो रीजन है वहां से इंट्रोड्यूस हुआ था। कहाँ पे? अप, आ, अपने इंडिया भारत में। It is favourable table fruit, आपने सबने खाया है, बहुत खाते होंगे, in tropical and sub tropical region. कह रहा है कि ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में कैसा है, ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन का ये फेवरेट फ्रूट है, आपने खूब खाया होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसकी जो प्रॉपर्टी होती है वो, यानी कि जो इसमें मिनरल्स वगैरह होते हैं वो बहुत अच्छी मात्रा में होते हैं, जिस वजह से, ठीक है। गुड इवनिंग शुभम, चलिए शुरू करते हैं। Tropical region of the world, India is well known and widely grown fruit. India में भी काफ़ी अच्छी मात्रा में इसका उत्पादन होता है, ठीक है, इतना तो आपको जानकारी होगी। चलिए अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है गुड सोर्स ऑफ शुगर 14 से 16%। कितनी जो शुगर की मात्रा पाई जाती है वो कितनी है, 14 टू 16% पाई जाती है। और उसके बाद मिनरल्स की जो मात्रा है वो 0.7 टू 1% है। और आपका fair source of iron 0.3 to 0.7 milligram प्रति 100 ग्राम। सबसे ज़्यादा जो अच्छी बात है वो आयरन को लेके है। क्यों? क्योंकि जब भी एनीमिया की प्रॉब्लम होती है, किसकी, जब भी एनीमिया की प्रॉब्लम होती है, ठीक है, तब आपको रिकमेंड किया जाता है क्या, आपको रिकमेंड किया जाता है Pomegranate. किया जाता है कि नहीं किया जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसमें आयरन की अधिकता होती है और आयरन की डिफिशियंसी को कम करता है। और ठीक है, शुगर होती कौन सी है? अच्छा, शुगर आपकी बच्चा जो इसमें होती है वो होती है सुक्रोज। कौन सी? सुक्रोज होती है, ठीक है, सुक्रोज होती है। ज़्यादातर फ्रूट्स में सुक्रोज होती है, लेकिन जो आपका अंगूर होता है ग्रेप, उसमें सिर्फ क्या होती है, ठीक है, उसमें सिर्फ होती है आपकी फ्रक्ट, माफ करना फ्रक्टोज, ठीक है। किसमें? ग्रेप्स जो होते हैं, यानी कि जो ग्रेप्स होते हैं ये इंस्टेंट एनर्जी का सोर्स होते हैं और इनमें आपकी फ्रक्टोज होती है, ठीक है। बाकी जो मोस्ट ऑफ द फ्रूट्स होते हैं उनमें आपकी सुक्रोज होती है, ठीक है। ध्यान रखेंगे, क्वेश्चंस तभी हमेशा ग्रेप को लेके बनता है कि ग्रेप में क्या होता है, ग्रेप में कौन सी शुगर पाई जाती है। आपसे इससे कभी नहीं पूछेगा, क्यों? क्योंकि आपको मालूम है कि जनरली फ्रूट्स में फ्रक्टोज पाई जाती है, सॉरी जनरली फ्रूट्स में सुक्रोज पाई जाती है, बट ग्रेप में फ्रक्टोज पाई जाती है, ठीक है। चलिए बात समझ में आई, आगे चलते हैं, ठीक है बच्चा। ये एनीमिया के लिए सबसे ज़्यादा होता है और दूसरी चीज़ होती है लेप्रोसी डिजीज होती है एक, ठीक है। क्या? लेप्रोसी डिजीज होती है जिसके लिए भी इसका जो जूस है वो रिकमेंड किया जाता है। ग्रेप में फ्रक्टोज, हाँ बिल्कुल सुस्मिता ने सही बताया बच्चा, ग्रेप में फ्रक्टोज होता है क्योंकि फ्रक्टोज आपकी ऑलरेडी ब्रेक हो चुकी हुई शुगर होती है। जैसे आपका सुक्रोज है, सुक्रोज ब्रेक होगा किसमें? ग्लूकोज और फ्रक्टोज में, तब वो आपको एनर्जी प्रोवाइड करेगा। लेकिन आपकी ग्रेप में पहले से ही फ्रक्टोज है तो वो डायरेक्ट आपको एनर्जी का सोर्स प्रोवाइड करता है, ठीक है, इसलिए। और रही बात इसमें, इसमें आपका सुक्रोज होता है, ठीक है। सबसे ज़्यादा शुगर किसमें मिलता है बच्चा? सबसे ज़्यादा शुगर की बात की जाए तो आपका फिग में भी होता है, डेट में भी होता है, आपका ग्रेप में भी होता है। तो ये अलग अलग रेशियोज हैं, ये इसमें कोई स्पेसिफाई नहीं है। आपसे ये क्वेश्चंस कभी नहीं पूछेगा कि सबसे ज़्यादा शुगर किसमें पाई जाती है, ठीक है। आपसे सिर्फ जो मेजर पॉइंट्स हैं वो पूछे जाएंगे। जहां से देखो बच्चा क्या होता है कि आपको आइडिया लगाना है पढ़ के चीज़ों को कि क्वेश्चंस हमारे कहाँ से बनेंगे। जो चीज़ रेगुलर वे में होती है वहां से क्वेश्चंस आपके कभी नहीं बनेंगे। क्वेश्चंस आपके कहाँ बनेंगे? जहां पे कोई चीज़ थोड़ी सी हट के हो रही होती है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। तो लेप्रोसी जो डिजीज होती है उस लेप्रोसी डिजीज को क्योर करने के लिए क्या होता है, उसको क्योर करने के लिए इसका रिकमेंड रिकमेंड किया जाता है, ठीक है। आगे चलते हैं। ये ध्यान रखना, यहाँ से क्वेश्चन बना है इस लेप्रोसी से कि लेप्रोसी डिजीज के लिए कौन सा फ्रूट का जूस रिकमेंड किया जाता है, ठीक है, या लेप्रोसी को क्योर करने के लिए कौन सा फ्रूट आपका यूज करना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, ठीक है, आगे चलते हैं और आगे देखते हैं। अब बात करते हैं क्लाइमेट की। किसकी? क्लाइमेट की बात करते हैं। तो pomegranate is mainly sub tropical fruit, however it can adopt itself to wide range of climatic condition, can we grow up to 1800 mean sea level. देखो एक तो ये आपका सब ट्रॉपिकल में फ्रूट ग्रो करता है और सब ट्रॉपिकल के साथ साथ अगर आपका एरिया कैसा है, थोड़ा सा अगर आपका एरिया एरिड वाला है यानी कि बारिश की थोड़ी कमी है, तो भी ये वहां पे क्या कर जाता है, वहां पे ग्रो कर जाता है। The tree grow best in semi dried climate, semi arid climate. मैंने अभी आपको बताया कि वैसे तो ये सब ट्रॉपिकल में ग्रो करता है, लेकिन अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम है और वहां पे रेन की समस्या है यानी कि बारिश की समस्या है, तो बारिश की समस्या होते हुए ये वहाँ पे अगर एरिड क्लाइमेट है, कंप्लीट एरिड नहीं, सेमी एरिड, ठीक है, कैसी, अगर सेमी एरिड एरिया है वहाँ पे, तो यहाँ वो क्या करेगा, तो वहाँ पे ये ग्रो करेगा अच्छे से, ठीक है, वहाँ पे इसको कोई दिक्कत ग्रो करने में नहीं होगी। चलिए, where cool winter and hot dry summer, कह रहा है कि रातें जो हो ठंडी हो और जो दिन हो कैसे हो, आपके गर्म हो, ठीक है। रात कैसी हो, रात आपकी ठंडी हो और दिन आपके गर्म हो। ऐसा तो आपको कहाँ मिलता है, जहाँ पे थोड़ी सी रेत वाली समस्या होती है या थोड़े से पहाड़ी इलाके होते हैं, ठीक है। ये क्लाइमेट कहाँ है, which is present in Balochistan, Afghanistan and Iran, ठीक है। ईरान में क्या होता है, वहाँ पे रेतीले इलाके हैं थोड़े से, तो रेत इलाके होने की वजह से क्या होता है, रातें ठंडी होती हैं और दिन गर्म हो जाता है। जैसे धूप पड़ती है रेत पे, बहुत जल्दी हीट को एब्जॉर्ब करती है और हीट गर्म हो जाता है और रात में हीट को रिलीज कर देती है, तो जिससे क्या होता है, रातें वहाँ पे ठंडी होती है। तो ऐसी क्लाइमेट वहाँ पे ज़्यादा है, इसलिए ये प्लांट वहाँ पे सर्वाइबिलिटी कैसी है, बहुत अधिक होती है। इतनी बात समझ में आई बच्चा? चलिए, the tree requires hot and dry climate during the period of fruit development, ठीक है। ये क्वेश्चन शायद एक हमने ऐसा मुझे याद है कि आपको बताया है, ठीक है, कि इसके राइपनिंग के लिए, Pomegranate के राइपनिंग के लिए कौन सा टेम्परेचर, कैसी क्लाइमेट चाहिए होती है। तो tree requires hot climate during the period of fruit development, यानी कि फल के डेवलपमेंट के लिए, किसके, फल के डेवलपमेंट के लिए कैसा चाहिए, फल के डेवलपमेंट में आपका क्या होता है, ऐसा क्यों होता है? देखो बच्चा, ये क्या होता है कि हीट को रिलीज करने और एब्जॉर्ब करने की जो कैपेसिटी होती है उसके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। जो आपकी सैंड है वो हीट को एब्जॉर्ब जल्दी करती है और रिलीज भी बहुत जल्दी करती है, इस वजह से ऐसा होता है, ठीक है। चलिए उसके बाद बात करते हैं the optimum temperature for fruit development is 38 degree centigrade. कह रहा है कि जो ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है, क्या जो ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है फ्रूट डेवलपमेंट के लिए वो कितना होता है, वो होता है आपका 38 डिग्री सेंटीग्रेड। इतनी बात समझ में आई बच्चा? चलिए, तो इतनी बात अगर समझ में आई तो बहुत अच्छी बात है। यहाँ तक कोई डाउट आई थिंक तो नहीं होना चाहिए आपको डाउट। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं किसकी, बात करते हैं सॉइल की, मृदा की बात करते हैं कि कौन सी मृदा सबसे बढ़िया होती है। सेमी एरिड क्लाइमेट चाहिए तो बहुत ज़्यादा आप इसको रेन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। It can be grown on various type of soil, ठीक, various type of soil. The deep loamy और alluvial soil are ideal for its cultivation. कह रहा है कि डीप लोमी सॉइल या आपका एलुवियल सॉइल किसके लिए सबसे बढ़िया है, किसके लिए, आपके कल्टीवेशन के लिए। It can tolerate soil which are slightly alkaline.
कह रहा है कि ये टॉलरेट कर लेगा किसके लिए, जहां पे आपकी सॉइल कैसी है, अल्कलाइन है। अगर आपकी सॉइल अल्कलाइन है तो उसको ये टॉलरेट कर लेगा, ठीक है, वहां पे ग्रो कर जाएगा। It can thrive well a comparatively poor soil where other fruits fail to grow. जब मैंने आपको बताया था कि ये कैसा होता है, ये आपका सेमी एरिड में ग्रो कर लेगा, तो उसके साथ एक कंडीशन और जुड़ जाती है कि ये आपका प्लांट्स उन भी जगहों पे ग्रो कर सकता है जहां पे आपके दूसरे पौधे अच्छे से ग्रो नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो वही ये कह रहा है कि where other fruits fail to grow, alkaline soil है उसमें भी ग्रो कर लेगा, उस जगह भी ग्रो कर लेगा जहां पे क्या होता है, जहां पे और फ्रूट्स ग्रो नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। चलिए, it can also be grown in in medium and black soil and related and salt hardy fruit crop. ये लाइन आप याद रखिएगा, कैसा साल्ट हार्डी फ्रूट क्रॉप है, कैसा फ्रूट क्रॉप है, साल्ट हार्डी फ्रूट क्रॉप है। इसको कभी-कभी कुछ बुक्स में क्या होता है कि आपके स्पेसिफाई किया जाता है कि temperate fruits, tropical fruit, arid fruits, तो वहाँ पे इसको एरिड वाले उसमें भी रख देते हैं, ठीक है। एरिड वाले फ्रूट में बेर और जैसे आंवला वगैरह हैं उनके साथ भी आपको रख के वो कर दिया जाता है। तो इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये एरिड क्लाइमेट में भी ग्रो कर सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा एरिड नहीं चाहिए, मीडियम एरिड में आराम से ग्रो कर सकता है। Salt and hardy fruit crop है, क्यों? क्योंकि ये अल्कलाइन सॉइल में क्या कर रहा है, अल्कलाइन सॉइल में आपका ग्रो कर रहा है। इतनी बात समझ में आई बच्चा? चलिए बात समझ में आई इतनी, आगे बढ़े, ठीक है, चलो बढ़ते हैं आगे, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं किसकी, प्रपोगेशन की। <clears throat> चलिए प्रपोगेशन की बात करते हैं। तो प्रपोगेशन कैसा होता है, कॉमर्शियली मैंने आपको बताया है कि प्रपोगेशन आपका जो है वो हार्डवुड कटिंग से, कटिंग से होता है। किससे? हार्डवुड से नहीं, सेमी हार्ड से होता है, माफ करना बच्चों, हार्डवुड आपका होता है उसमें, ग्रेप्स में, इसमें सेमी हार्डवुड कटिंग आपकी चलती है, ठीक है। कैसी? सेमी हार्डवुड कटिंग आपकी चलती है। Semi hardwood cutting of one year old old are used for rooting. कह रहा है कि एक साल पुरानी हो, ठीक है, एक साल पुरानी हो, सेमी हार्ड हो, कैसी? सेमी हार्ड हो, ठीक है। सेमी हार्ड का मतलब एकदम कंप्लीट वुड ना बनी हो और साथ में एकदम से कैसा आ, आपका सकुलेंट टाइप का सूट्स भी ना हो, यानी कि उसकी वुड मीडियम स्ट्रक्चर में मैच्योर हो चुकी हो, उसको बोलते हैं, ठीक है। तो सेमी हार्ड हो, वन ईयर ओल्ड हो, पेंसिल थिकनेस हो, कम से कम कितना, 20 से 25 सेंटीमीटर, 20 से 25 सेंटीमीटर लॉन्ग हो, ठीक है, और कम से कम 10 एम एम डायामीटर हो, कितना, 10 एम एम आपका डायामीटर हो, यानी कि जो पेंसिल का थिकनेस है उस थिकनेस की आपकी होनी चाहिए। जैसे ये पेंसिल है, ये तो थोड़ा सा ज़्यादा मोटा है, लेकिन जो नॉर्मल पेंसिल होती है उस वाली थिकनेस की आपकी होनी चाहिए। इतनी बात समझ में आई? 20 से कम से कम पाँच बड होनी चाहिए, कितनी, कम से कम minimum, minimum five bud must be, ठीक है। तो पाँच बड होनी चाहिए, बीस से पच्चीस सेंटीमीटर लॉन्ग होनी चाहिए और दस एम एम गिर्थ या विथ आपकी होनी चाहिए, ठीक है, सबसे बढ़िया होती। अब उसमें इजीली रूटिंग करनी है आपको, यानी कि बहुत फास्ट रूटिंग लानी है, तो रूटिंग के लिए आपको पता है कि आईबीए है जो आपका रूटिंग हार्मोन होता है, क्या आईबीए आपका रूटिंग हार्मोन होता है। आईबीए कितना, पाँच हज़ार PPM through quick drip, quick dip method. Quick dip method का मतलब ये होता है कि जब आपका ये वाला कंसंट्रेशन, ये वाला कंसंट्रेशन पाँच हज़ार पीपीएम वाला कंसंट्रेशन अगर मतलब आईबीए का कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा, हमेशा आप ध्यान रखिए किसी भी कंडीशन में कोई भी क्रॉप हो, अगर ये कंसंट्रेशन ज़्यादा है तो हमेशा जो भी आप मटेरियल डिप कर रहे हो, किसी की भी कटिंग हो, वो क्विक डिप से, यानी कि आपने डाला पाँच दस सेकेंड रोका और उसके बाद निकाल लिया। अगर ये कंसंट्रेशन कम है, जैसे ढाई सौ पीपीएम हो, पाँच सौ पीपीएम हो, दो सौ पीपीएम हो, सौ पीपीएम हो, पचास पीपीएम हो, ठीक है, तो उसमें आप थोड़े लंबे समय तक उसको रोक सकते हैं ताकि वो न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब कर सके। बात समझ में आ रही बच्चों? ठीक है, तो वो उसको एब्जॉर्ब कर सके। जहां पे कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाएगा जिस भी कंडीशन में, उसमें आपको डालना है और उसके बाद तुरंत निकालना है। प्लांट प्रोपोगेशन, हाँ बच्चा बिल्कुल सही बात है, ठीक है। तो ये आपका मेथड होता है। आईबीएफ हमेशा याद रखेंगे, रूटिंग हार्मोन्स का है, आपको रट गया होगा आई थिंक, ठीक है। इसमें लिखा है देखो टेन टू ट्वेंटी सेकेंड, ठीक है, पाँच से दस बीस सेकेंड तक आप उसको डाल के तुरंत निकाल लें। देखो होता क्या है कि जो ये आईबीएम है, आईबीए है, ये आईबीए रूट्स में एब्जॉर्ब यानी कि कटिंग में एब्जॉर्ब हो जाता है और एब्जॉर्ब होने के बाद ये रूट को प्रमोट करता है ताकि आपकी जो कटिंग्स है उनमें क्या होता है, उनमें बहुत फास्ट ग्रोथ होती है, किसकी, रूटिंग की, ठीक है। जब फास्ट ग्रोथ रूटिंग की होगी तो आपके जो प्लांट्स है वो जल्दी से रूट डेवलप करेगा, खुद का अपना root structure, root system develop करेगा और बाद में उसको शिफ्ट कर दिया जाएगा ट्रांसप्लांटिंग के लिए। It can be also be propagated by air layering और गूटी, ठीक है, as ground layering. Transplanting of rooted cutting is done during monsoon season. कह रहा है कि जो आपकी रूटिंग है, ठीक है, क्या जो आपकी रूटिंग्स हैं जो ट्रांसप्लांटेड है, यानी कि जो रूट डेवलप हुई उनको कब लगाना है, उनको आपको लगाना है मानसून सीजन में। मानसून सीजन आपका कब आता है, जून में स्टार्ट होता है, ठीक है, जून से अगस्त के बीच में आप इसको लगा सकते हैं, ठीक है, जून से जून जुलाई अगस्त जो रेनी सीजन है उसमें आप लगा सकते हैं। क्यों, बेटर डेवलपमेंट होगा रूट्स का और एस्टेब्लिशमेंट भी बहुत अच्छे से होगा। इतनी बात समझ में आई बच्चा, ठीक है।
देखो यहाँ एयर लेयरिंग और गूटी लिखा है, लेकिन ये कॉमर्शियली नहीं है, कंफ्यूज मत होइएगा। बात समझ में आ रही है आपको? जो नॉर्मल मेनली अगर आपको क्वेश्चन आएगा एग्जाम्स में तो आपसे सीधे सीधे पूछा जाए किससे होता, तो सीधे सीधे आप सेमी हार्डवुड कटिंग आंसर मारेंगे, यही सत्य होगा। ये है मेथड, लेकिन ये मेथड थोड़ा पीपीएम, पीपीएम को डिफाइन करो। पीपीएम होता है बच्चा पार्ट पर मिलियन। क्या होता है? पीपीएम होता है, पीपीएम का फुल फॉर्म होता है पार्ट पर मिलियन। क्या होता है? पार्ट पर मिलियन, ठीक है। पीपीएम का मतलब होता है पार्ट पर मिलियन। एक पीपीएम एक परसेंट में होता है, हाँ जुलाई अगस्त के बीच में एक पीपीएम में होता है कितना? एक परसेंट में होता है दस हजार पीपीएम। कितना? दस हजार पीपीएम। कितना होता है? एक परसेंट बराबर होता है दस हजार पीपीएम। अब अगर आपको एक हजार पीपीएम का सोल्यूशन बनाना है, कितना? अगर आपको एक हजार पीपीएम का सोल्यूशन बनाना है, ठीक है, एक हजार पीपीएम का सोल्यूशन बनाना है तो आपको एक लीटर पानी में एक मिलीग्राम डालना होगा केमिकल। कितना? ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, आप इसको ध्यान रखेंगे। पीपीएम हमेशा लीटर में बनता है, परसेंटेज हमेशा एमएल में बनता है, यानी कि परसेंट हमेशा सौ के बराबर होता है तो परसेंट सौ में चलता है। पीपीएम हमेशा आपका लीटर में बनता है। तो आपको अगर एक लीटर बनाना है, आपको अगर एक हज़ार पीपीएम का कंसंट्रेशन बनाना है तो आप एक मिलीग्राम डालेंगे किसमें? एक लीटर में, तो जो आपका कंसंट्रेशन बनेगा वो एक हज़ार पीपीएम का बन जाएगा। ठीक है, कन्वर्जन फार्मूला ये होता है कि एक परसेंट बराबर एक प्रतिशत बराबर दस हजार पीपीएम। ठीक है, इसको आप पलट लोगे तो एक पीपीएम बराबर दशमलव जीरो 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 करके वन आपका परसेंट बन जाएगा। ठीक है, इतनी बात समझ में आई। ये आपका बेसिक कॉन्सेप्ट है पीपीएम को बनाने का। ठीक है, अगर जैसे 5000 पीपीएम की बात कर रहे हो तो यहाँ पे पाँच मिलीग्राम डाल दो। ठीक है, बात समझ में आई। तो जो ये सोल्यूशन बनके तैयार होगा वो एक लीटर सोल्यूशन तैयार होगा और कितने का? 5000 पीपीएम का। बात समझ में आ गई बच्चा? ठीक है, बात समझ में आ गई। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था। अगर आप जब कहीं पे जाते हो तो ये क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं। ठीक है, आप इंटरव्यूज में अगर भी बैठते हो तो वहाँ से भी सोल्यूशन के क्वेश्चंस आपसे पूछ लिए जाते हैं कि आपको सोल्यूशन कैसे बनाना है, जो आपकी डोज होती है, जो आप डोज डालते हो ना प्लांट्स पे, ठीक है, वो डोज भी आपसे पूछ ली जाती है। ठीक है, कि जैसे उसमें लिख देता है कि 1.25 मिलीग्राम एक्टिव इंग्रेडिएंट के साथ इतना इतना स्प्रे करते हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं ना, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, आई होप आपको इतना समझ में आ गया होगा। ठीक है, बेसिक कॉन्सेप्ट वन मिलीग्राम वाला आप याद रखोगे तो फिर आपको दिक्कत नहीं होगी। चलिए, तो ये हमारा हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। ठीक है, आगे बात करते हैं किसकी, वैरायटी की बात करते हैं। तो वैरायटी जो है आपकी भगवा, बेदाना, ठीक है, Jodhpur red Dhokla, Ganesh, Alandi, Muscat red, Jalore seedless, ठीक है। ये सब क्या है, ये सब आपकी वैरायटी है। ज्योति, पेपर सेल, गणेश, अरक्ता, रुद्रा, ठीक है, आपका मृदुला, भगवा, रूबी और वाई सी डी वन, जी एक सौ सैंतीस, सोलापुर लाल, सोलापुर अनारदाना, ठीक है। ये सब क्या है, ये सब इसकी वैरायटी है, ठीक है। ऐसे आपको एक दिन में नहीं याद होगी बिल्कुल, लेकिन एक दिन जरूर याद हो जाएंगी जब आप ऐसे रोज प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। आप इनको अगर क्लास देख रहे हैं, जैसे आप पेपर ले लीजिए, उस पर आप नोट कर लीजिए। इंपॉर्टेंट मैं आपको बता दे रहा हूँ, भगवा है, बेदाना है, जालौर सीडलेस है, मस्कट रेड है, अलांदी है, गणेश, गणेश बहुत पूछी जाती है, ठीक है। उसका ज्योति है, पेपर सेल है, ठीक है, अरक्ता है, मृदुला है, भगवा, ये रूबी आपकी बहुत पूछी जाती है। उसके बाद सोलापुर लाल, सोलापुर अनारदाना, और ये आपकी एक है बैक्टीरियल ब्लाइट टॉलरेंट, यानी कि जो बैक्टीरियल ब्लाइट की समस्या आती है प्लांट्स में। सर सबनम क्या करी सर, किसी भी प्लांट का, किसी भी प्लांट का क्या बच्चा, ठीक है। बैक्टीरियल ब्लाइट की जो समस्या आती है उस बैक्टीरियल ब्लाइट को कैसे, कुछ वैरायटी है रेसिस्टेंट, जैसे नयना, उसके बाद कालपिटिया, उसके बाद नाना एंड दारू। दारू दारू एक जो है ये एक वाइल्ड टाइप भी आपका होता है, ठीक है। वाइल्ड टाइप पॉमग्रेनेट जो होता है उसको दारू भी कहते हैं, ये वही है, ठीक है। आपको लिखा मिलेगा, आपने हो सकता पढ़ा हो कि जो जंगली प्रजाति है, वाइल्ड टाइप स्पीसीज जो है पॉमग्रेनेट की, उसको दारू कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? दारू। वो दारू नहीं, ठीक है, वो मत समझ लेना तुम लोग, तुम लोगों के दिमाग बहुत चलते हैं इधर उधर, ठीक है। The edible part of pomegranate is juicy outer growth of the seed called aril, ठीक है। आपका जूसी आउटर ग्रोथ या juice outer growth of juicy seed coat, ऐसे करके भी आपको लिखा मिल सकता है, तो उसमें आपको हैरान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है बच्चा। इतनी बात समझ में आई? बात समझ में आई? सब क्लियर है ना? जल्दी से कमेंट करो कि हाँ सर ऑल क्लियर है, ठीक है। ये आपकी वैरायटी है, इनको एक दो तीन बार और करिए, वीडियो को चाहे पॉज कर लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट लेना हो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, ठीक है ना। स्क्रीनशॉट लेना हो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आराम से आप अपना इसको पेपर पे लिख के दो तीन बार पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है। Bhagwa, Bedana, Jodhpur, Ganesh, red, Muscat red, Jalore seedless, Arakta, paper cell, Mridula, ठीक है, सोलापुर अनारदाना, सोलापुर लाल, और आपका दारू बहुत याद रखना क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता है, सीधे सीधे पूछता है कि वाइल्ड स्पीसीज ऑफ पॉमग्रेनेट, ठीक है। तो <clears throat> हाँ सर ऑल क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं अब, अगर क्लियर है तो। ये स्काई मैन कह रहे हैं भैया नहीं क्लियर है, जब आधे रास्ते चलोगे तो क्या होगा, हैं?
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं किसकी, अब बात करते हैं प्लांटिंग की। किसकी? प्लांटिंग की। ठीक है बच्चा, all clear. The plants are planted usually in the beginning of monsoon. मैंने आपको बताया कि पौधे जो हम लोग लगाते हैं वो मानसून के सीजन में लगाते हैं। क्या लगाते हैं? मानसून के सीजन में लगाते हैं। कहाँ पे? साउथ इंडिया में। एंड जनवरी टू फरवरी, ये कह रहा है the plants are usually planting in monsoon season in South India and January to mid February that is during dormant period in North India. ठीक है, तो देखो मोस्टली रूटिंग्स की अगर बात करेंगे, किसकी? रूटिंग ऑफ कटिंग्स की बात करेंगे तो उनको हम मानसून सीजन में ही लगाते हैं। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया कि उनकी जो रूट्स होती हैं वो नई डेवलप होती हैं, और अगर हम नॉर्मली किसी और सीजन में लगाएंगे जब हमारे पास वाटर की अवेलेबिलिटी कम है, तो जो रूट्स हैं जब एक जगह से दूसरी जगह आप ट्रांसफ़र करेंगे तो कुछ जो रूट हेयर्स होते हैं वो ब्रेक हो जाते हैं। ठीक है, तो रूट हेयर ब्रेक हो जाने की वजह से क्या होता है, प्लांट को एक शॉक लगता है, जिसकी वजह से कभी-कभी उसकी डेथ भी हो जाती है अगर वो शॉक वहाँ पे झेलने की क्षमता उसके पास नहीं है, यानी कि उसके पास न्यूट्रिएंट्स और वाटर की अवेलेबिलिटी है तो डेफिनेटली वो शॉक से क्या हो जाएगा, मर जाएगा। ठीक है, तो इस वजह से हम क्या करते हैं, मोस्टली जो प्लांट करते हैं वो क्या करते हैं, वो हम, आ, उसमें, आ, यूज़ करते हैं रेनी सीजन में ट्रांसप्लांटिंग को। ठीक है, लेकिन डॉर्मेंट सीजन कब आता है, डॉर्मेंसी लेकिन इतनी ज़्यादा इसमें पॉपुलर होती नहीं है। चलिए आगे चलते हैं। इन स्क्वायर और हेक्सागोनल सिस्टम ऑफ प्लांटिंग, या तो स्क्वायर सिस्टम में करते हैं या हेक्सागोनल सिस्टम में करते हैं। The distance of planting in case of many improved variety is five into four. कितना? ज्यादातर इंप्रूव्ड वैरायटी में कितनी करते हैं, पाँच गुणा चार करते हैं, ये मीटर में है बच्चा। ठीक है, लेकिन it was also recommended that higher yield for first four to five year after a planting a distance of five two into two may be adopted. And देखो क्या होता है कि हमने पाँच चार पे लगाया, ठीक है, कुछ हमने प्लांट्स फाइव इंटू टू पे लगाए इनिशियल स्टेज में, तो हमने जब हमारा प्लांट्स कम ग्रो कर रहा था तब तो हमने पाँच दो पे लगा दिए और हमारा प्लांट अच्छे से ग्रो करने लगा। लेकिन जब हमारा प्लांट बिगरस हो जाता है, क्या हो जाता है, जब हमारा प्लांट्स बिगरस हो जाता है तो हम क्या करते हैं कि जो, अ, बीच बीच के प्लांट्स होते हैं, जैसे ही आपके प्लांट्स लगे, ठीक है, सपोज करो कि हमने पास पास प्लांट्स लगा दिए, है ना, पाँच दो के हिसाब से, तो ये, ये वाली तो हमने पाँच रखी, ये वाली हमने कम कर दी, ठीक है। तो हमने क्या किया, जब हमारा प्लांट बिगरस हो जाता है तो हम ये जो बीच का प्लांट है, ठीक है, ये जो बीच के प्लांट्स हैं इनको क्या कर देते हैं, इनको हम हटा देते हैं ताकि जो हमारी डिस्टेंस है वो फाइव फोर मेंटेन हो जाए, और जब प्लांट विगरस ग्रोथ में आए तो क्या हो, उसको दिक्कत ना हो स्पेसिंग की, यानी कि फाइट ना करनी पड़े लाइट के लिए, न्यूट्रिएंट्स के लिए, वाटर के लिए या उसकी ग्रोथ के लिए। ठीक है, बात समझ में आई बच्चा? चलिए, ठीक है, may be removed afterward maintaining a planting distance of five to four. वही बात कह रहा है जो मैंने आपको बताई कि पाँच चार मेंटेन कर देते हैं, बीच के प्लांट्स को अपरूट कर देते हैं, यानी कि उनको उखाड़ देते हैं, जिससे क्या होता है कि हमारी डिस्टेंस मेंटेन हो जाती है और वो एक दूसरे से उतना अच्छा कंपटीशन नहीं कर पाते हैं और अपनी ग्रोथ अच्छे से डेवलप करते हैं। बात समझ में आई बच्चा? चलिए आई थिंक समझ में आ गई होगी। आगे बढ़े, अब बात करते हैं ट्रेनिंग की। ठीक है, किसकी बात करते हैं? अब हम लोग बात करते हैं ट्रेनिंग की। ठीक है, तो देखो ट्रेनिंग में क्या होता है, ट्रेनिंग में इसमें बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसमें दो तरीके अपनाए जाते हैं, एक होता है सिंगल स्टेम और दूसरा होता है मल्टी स्टेम। कैसा? Single stem, a pomegranate may be trained as multi stem tree और सिंगल स्टेम ट्री। इसमें दो ही तरीके अपनाए जाते हैं, या तो सिंगल स्टेम हो या मल्टी स्टेम हो। सिंगल स्टेम का मतलब है कि आपका प्लांट्स है उसका एक मेन स्टेम है, ऊपर जाके उसमें ब्रांचेस निकली हैं। ठीक है, ये आपका सिंगल सिस्टम हो गया। जो मल्टी स्टेम सिस्टम होता है उस मल्टी स्टेम में क्या होता है कि नीचे से ही कई सारे स्टेम्स आपके डेवलप कर दिए जाते हैं, ताकि आपका जो प्लांट्स है वो कैसा हो, वो बुशी टाइप का हो थोड़ा सा। ठीक है, तो इसको बोलते हैं मल्टी सिस्टम। हमारे यहाँ इंडिया में जो अपनाया जाता है वो ज़्यादातर मल्टी सिस्टम अपनाया जाता है। कौन सा मल्टी सिस्टम अपनाया जाता है? क्यों? क्योंकि मल्टी स्टेम में ज़्यादा ब्रांचेज होंगी तो फ्लावर और प्रोडक्शन भी आपका ज़्यादा रहने की उम्मीद होती है। हमारे यहाँ ये वाला सिस्टम ज़्यादा अपनाया जाता है। ठीक है, ये क्वेश्चन इससे आपका बन चुका है कि ऐसा कौन सा प्लांट्स है जिसमें आपका मल्टी सिस्टम यूज किया जाता है। तो चार ऑप्शन दिए थे जिसमें एक ऑप्शन आपका पोमेग्रेनेट भी था। तो ये आप वहां से याद रखेंगे कि पोमेग्रेनेट में क्या होता है, आपका मल्टी सिस्टम अपनाया जाता है। ठीक है बच्चा, बात समझ आई। मल्टी स्टेम ट्री की बात कर लेते हैं। In this method three to four stems are left at hill and remain shoots are removed. कह रहा है कि नीचे वाले पोर्शंस पे तीन से चार स्टेम्स, ठीक है। सबनम कह रही सर मेरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इंग्लिश, प्रॉब्लम इंग्लिश है, बहुत कम आती है। कोई बात नहीं बच्चा, इंग्लिश से डरोगे तो और ज़्यादा दिक्कत होगी। इंग्लिश कम आती है, इंग्लिश में ही पढ़ो, कोशिश करो न्यूज़पेपर लाओ इंग्लिश में पढ़ने की, किताब ऐसी लाओ जिसमें डुअल लैंग्वेज हो, हिंदी पढ़ो इंग्लिश पढ़ो। जितना डर के भागोगे उतना दिक्कत है, बस इंग्लिश में मार्क्स कट हो जाते हैं। कोई बात नहीं बच्चा, धीरे धीरे सुधारो। अगर आप देखो इंग्लिश आप तभी अपनी अच्छी कर पाओगे जब आप इंग्लिश अपनी पढ़ोगे। एग्रीकल्चर के ज़्यादातर स्टूडेंट्स को समस्या होती है कि उनकी इंग्लिश बहुत अच्छी नहीं होती है। आपकी इंग्लिश कमज़ोर है, आप इंग्लिश में कोशिश करो पढ़ोगे, जब आप इंग्लिश में पढ़ पाओगे तभी आप इंग्लिश में लिख पाओगे, जब आप पढ़ पाओगे तभी आप इंग्लिश, तभी आप अपने दिमाग में सोच पाओगे। डरो नहीं, सिर्फ उसका सामना करो, डरोगे तो कोई फ़ायदा नहीं है। ठीक है, दुनिया में अगर सबसे कोई आसान भाषा है तो इंग्लिश है, ठीक है, ये बात ध्यान रखो अपने दिमाग में। बस ये सोचो कि सब कुछ अच्छा है, सब बहुत सरल है, हम आराम से कर लेंगे, ठीक है। चलिए, in Maharashtra the growers prefer multi stem training by retaining all stems. कह रहा है कि महाराष्ट्र वाला जो रीजन है, उस महाराष्ट्र वाले रीजन में क्या होता है कि जो आपके प्लांट्स हैं, क्या जो आपके प्लांट्स हैं उनको मल्टी स्टेम पे ट्रेन किया जाता है। किस पे? मल्टी स्टेम पे ट्रेन किया जाता है। कोई बात नहीं बच्चा, गलतियां सबसे होती हैं, जो गलतियां हो गई उनको सुधारो, ठीक है। उसके बाद करते हैं, but yield has not been found to be affected by number of stem per plant. कह रहा है कि आ, आपके ज़्यादा स्टेम होने से आपकी यील्ड पे बहुत ज़्यादा अफेक्ट नहीं पड़ता है, कि आपकी यील्ड कम नहीं होती है, ठीक है, कोई बात नहीं। ये आपका है, इंडिया में जो मल्टी सिस्टम अपनाया जाता है वही बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, क्योंकि हमारे यहाँ पे जो मल्टी सिस्टम पे ही ट्रेनिंग की जाती है, ठीक है। इतनी बात समझ में आई बच्चा? चलिए इतनी बात समझ में आई, ठीक है। आगे चलें, चलिए आगे चलते हैं और आगे देखते हैं कि आगे क्या है। आगे है प्रूनिंग। क्या है? प्रूनिंग। प्रूनिंग की बात करते हैं। Pomegranate plants does not required pruning except removal of ground sucker, ठीक है, वाटर सकर जिनको बोलते हैं, क्या बोलते हैं? वाटर सकर बोलते हैं, या फिर इनको बोलते हैं क्या? इनको बोलते हैं वाटर स्प्राउट। क्या बोलते हैं? Water sprout. टेक्निकली अगर लैंग्वेज की बात की जाए तो इनको वाटर स्प्राउट्स भी बोलते हैं, ठीक है। Does not require pruning of ground sucker, यानी कि जो रूट जोन के पास, जैसे आपका ये प्लांट है, ठीक है, ये प्लांट्स है, तो यहाँ पे डायरेक्टली रूट के पास एक नया सूट निकलेगा, जो सूट क्या करेगा, जिसकी जो ग्रोथ होगी बहुत तेज होती है, ठीक है। जैसे आपने वाटर का पाइप देखा है ना, इसका वाटर स्प्राउट नाम कैसे पड़ा? जो पानी का आपने पाइप देखा है, पानी का पाइप जब फटा नहीं होता है, यानी कि अच्छा होता है, अगर उसमें आपने कोई पिंच कर दिया, ठीक है, और जैसे ही आपने उस पिंच करेंगे तो देखोगे कि पानी का प्रेशर बहुत तेजी से ऊपर जाता है, जाता है, बहुत कम समय में बहुत तेज जाता है। तो सेम वही यहाँ कंडीशन होती है कि जो भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं रूट से, जो भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं सीधे इनको ये रूट से एब्जॉर्ब करता है और क्या करता है, अपनी ग्रोथ को बहुत फास्ट करता है। ये ऐसा होता है जिसपे ना तो फ्रूट आते हैं ना आपका कुछ आता है, सिर्फ एनर्जी को कंज्यूम करता है प्लांट्स की। तो इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं वाटर स्प्राउट्स, ठीक है। तो इनको वाटर स्प्राउट्स कहते हैं, इसीलिए इनको हटाया जाता है, ठीक है।
क्या किया जाता है, इनको हटा दिया जाता है। इतनी बात समझ में आई बच्चा? वाटर स्प्राउट आप समझ गए होगे, ठीक है। इसीलिए इनको क्या किया जाता है, हटा दिया जाता है। क्यों? क्योंकि ये डायरेक्ट एनर्जी का एब्जॉर्ब करते हैं। कहाँ से एब्जॉर्ब करते हैं? सीधे रूट से, तो इसीलिए इनको हटा दिया जाता है, ठीक है। चलिए, water shoots and criss cross branches, आपको पता है वो ब्रांचेज एक दूसरे से मिलती हैं, उनको हटा दिया जाता है। डेड एंड डिजीज ब्रांचेज, ठीक है, हैं, और giving a shape to the tree, ये सारी ब्रांचेज हटा दी जाती हैं जो अननेसेसरी अनवांटेड होती हैं, वो आपकी हटा के खत्म कर दी जाती हैं, ठीक है। चलिए, इतनी बात समझ में आई? बात समझ में आई बच्चा? चलो ठीक है, अब आगे चलते हैं। इसके साथ साथ बात करते हैं कि और कौन-कौन सी प्रैक्टिसेस हम लोग कर सकते हैं। अदर प्रैक्टिसेस की बात की जाए तो हम कर सकते हैं thinning of flower cluster, ensure better size of fruit. यानी कि हम क्या करते हैं, हम थिनिंग करते हैं किसकी, क्लस्टर्स की। जो फ्लावरिंग के क्लस्टर्स होते हैं, जो फूल के गुच्छे होते हैं, उनकी हम थिनिंग करते हैं। क्यों? क्योंकि जो ज़्यादा मात्रा में जहाँ पे है वहाँ पे फिर वो ग्रोथ अच्छी देंगे नहीं, तो इसलिए उनकी हम थिनिंग कर देंगे। जब थिनिंग करेंगे तो क्या होगा, वहाँ पे जो फ्रूट्स आपके हैं वो अच्छी क्वालिटी के डेवलप होंगे, होंगे कि नहीं होंगे? चलिए उसके बाद बात करते हैं spraying liquid paraffin at one percent concentration at fifteen days interval twice during June reduce fruit cracking. देखो ये पैराफिन लिखा है, ये पैराफिन आपकी एक तरीके की क्या होती है, आपकी मोम होती है, ठीक है। मोम, मोम समझ रहे हो ना, मोमबत्ती वाली मोम जो होती है, वैक्स जिसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, वैक्स इंग्लिश में, ठीक है। ये पैराफिन वैक्स होती है। तो ये पैराफिन वैक्स को क्या करते हैं, एक परसेंट कंसंट्रेशन के साथ पंद्रह दिन के इंटरवल पे उस पर स्प्रे करते हैं, जो रिड्यूस करता है क्या, आपकी फ्रूट क्रैकिंग। और फ्रूट क्रैकिंग सबसे मेजर प्रॉब्लम है किसमें है, आपकी Pomegranate में। किस न्यूट्रिएंट्स की कमी से होती है, आपकी बोरान की डिफिशियंसी से होती है। किसकी, बोरान की कमी से होती है। और दूसरा कारण जो होता है, वो दूसरा कारण आपका है कि इन, इनरेगुलर इंटरवल ऑफ जो इरिगेशन है आपका, इरिगेशन में कि आप एक लंबे समय से आप सूखा रखें अपने फील्ड को और उसके बाद आप इरिगेशन कर देते हैं और फिर आप एक लंबे समय तक अपने फील्ड को छोड़ देते हैं बिना इरिगेशन के। तो जो श्रिंकिंग एंड स्वेलिंग की प्रोसेस होती है, यानी कि टिश्यू के फूलने और सिकुड़ने की जो क्षमता होती है, जब पानी दिया तो टिश्यू फूल जाएंगे और जैसे पानी से ख़त्म होगा वैसे टिश्यू सिकुड़ जाएंगे, तो उसमें क्या आ जाते हैं, उसमें क्रैक्स आ जाते हैं, ठीक है। एक तो न्यूट्रिएंट्स, दूसरा इरेगुलर इंटरवल ऑफ इरिगेशन। तो पैराफिन ये आपकी वैक्स होती है, उस वैक्स का स्प्रे करते हैं इसको कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, ठीक है, किसकी, अब बात करते हैं फ्लावरिंग की। तो Pomegranate में तीन फ्लावरिंग सीजन होते हैं, अम्बे बहार, मृग बहार और हस्त बहार। जैसे मैंने आपको गुआवा में पढ़ाए थे कि तीन सीजन होते हैं बहार के, वैसे ही इसमें होते हैं। किसमें? आपके अम्बे बहार, मृग बहार और हस्त बहार। गुआवा में मैंने आपको बताया था कि कौन सी बेटर होती है, जल्दी से कमेंट करके बताओ कि गुआवा में कौन सी बहार हमको लेनी चाहिए, फिर हम बताएंगे इसमें, ठीक है। अम्बे बहार, मृग बहार और हस्त बहार, ये तीन बहार होती हैं जो इनके फ्लावरिंग का समय है। अम्बे बहार के फ्लावरिंग का समय फरवरी और मार्च होता है, और मृग बहार के फ्लावरिंग का समय जून और जुलाई होता है, और साथ ही साथ हस्त बहार के फ्लावरिंग का समय सितंबर अक्टूबर होता है, जो सबसे ज़्यादा अपनाई जाती है, ठीक है। कंसंट्रेशन बनाते कैसे हैं वैक्स की? तो भैया वैक्स आता है लिक्विड फॉर्म में, जो पैराफिन, वो वैक्स नहीं कि आप जो मोमबत्ती वाला यूज कर रहे हो, नहीं बच्चा, उस पैराफिन वैक्स का जो आता है वो मार्केट में आता है, ठीक है, मार्केट में आता है, केमिकल्स आते हैं, ठीक है, मार्केट में केमिकल्स आते हैं। एक परसेंट की बात कर रहा है तो एक परसेंट का मतलब है कि ए, एक ग्राम, वन ग्राम किसमें आपका हंड्रेड एम एल में, किसमें हंड्रेड एम एल में जब आप डालोगे, एक ग्राम पैराफिन आप हंड्रेड एम एल में डालोगे तो ये आपका एक परसेंट का कंसंट्रेशन हो गया। अब यही अगर आप एक लीटर में कन्वर्ट करोगे तो इधर बढ़ाओगे एक जीरो तो ये हो गया दस ग्राम और इधर हो गया एक हज़ार एम एल, ठीक है, यानी कि ये बन गया आपका एक लीटर, ठीक है। तो एक, जब एक परसेंट का कंसंट्रेशन बनेगा तो एक लीटर में आपको कितना डालना पड़ेगा, दस ग्राम, ठीक है। बात समझ में आ गई बच्चा? ये वैक्स नहीं है कि आपके घर में जो वैक्स है उसकी हम बात कर रहे हैं, पैराफिन वैक्स होती है जो यूज की जाती है, उसको केमिकली बनाया गया है उस हिसाब से कि आप उसको स्प्रे कर सकें, ठीक है। बात समझ में आई बच्चे? चलिए ठीक है, तो हम बात कर रहे थे किसकी, बाहर की बात कर रहे थे, हम बाहर की बात कर रहे थे। तो ये तीन बहार हैं, अम्बे बहार, मृग बहार और हस्त बहार, ठीक है, जिसमें से जो इसमें ली जाती है वो आपकी ली जाती है अम्बे बहार। जैसे आरुषि ने बताया है कि मृग बहार गुआवा में लेते हैं, बिल्कुल सही बात लेते हैं बच्चा, ठीक है, बिल्कुल सही, आपको याद है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। लेकिन गुआवा और सॉरी, लेकिन Pomegranate की बात करें, किसकी, Pomegranate की अगर बात करें तो इसमें जो सबसे प्रेफर्ड बहार है वो कैसी है, वो आपकी अम्बे बहार है, ठीक है। कौन सी है, आपकी अम्बे बहार ली जाती है। जो फ्रूट की क्वालिटी है वो सबसे बढ़िया होती है, इसमें गुड क्वालिटी के आपके फ्रूट्स आते हैं, ठीक है, सबसे बढ़िया क्वालिटी के क्या होते हैं, आपके फ्रूट्स आते हैं, ठीक है। और प्रोडक्शन भी आपका इसमें ज़्यादा होता है। इसमें इंसेक्ट का अटैक होता है और आपका फ्रूट बोरर वगैरह का इसमें अटैक होता है, जिससे इसकी क्वालिटी ख़राब होती है और इसका उत्पादन बहुत अच्छा नहीं होता है। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है कि पोमेग्रेनेट के केस में आपको अम्बे बहार लेनी है और गुआवा के केस में आपको मृग बहार लेनी है। यहाँ से बच्चों को बहुत कंफ्यूजन होता है, आप इस बात को ध्यान रखेंगे बहुत अच्छी तरीके से, एकदम गांठ बांध के ध्यान रखेंगे, ठीक है, कि हमको पोमेग्रेनेट में अम्बे बहार लेनी है और गुआवा में हमको मृग बहार लेनी है। यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन बना है, डेफिनेटली बनता है और हमेशा बनता रहेगा। क्यों? क्योंकि ये ऐसे क्वेश्चन हैं जिसमें बच्चों को क्लियर नहीं होता है। ठीक है, अब बात करते हैं हार्वेस्टिंग की। किसकी? हार्वेस्टिंग की बात करते हैं। तो generally fruits ripen in about five to seven month after from the time of flowering stage. कह रहा है कि फ्लावरिंग से पाँच से सात मंथ, कब? पाँच से सात मंथ में आप हार्वेस्ट कर सकते हैं फ्लावरिंग के। ठीक है बच्चा, इतनी बात समझ में आई। Mature fruits should be immediately picked from the plants after maturity stage. जैसे ही फ्रूट मैच्योर होते हैं उनके बाद उनको पिक कर लिया जाता है। ठीक है, as delay in harvest leads to fruit cracking. अगर आपका फ्रूट मैच्योर हो गया है और आप हार्वेस्टिंग में डिले कर रहे हैं तो आपके फ्रूट्स में क्रैक्स आने शुरू हो जाएंगे। इसीलिए गुआवा सॉरी पोमेग्रेनेट में कंडीशन होती है कि जैसे ही आप हार्वेस्ट करें, जैसे ही आप मैच्योरिटी पे पहुंचे, आप तुरंत उसको हार्वेस्ट कर लें। सबसे बढ़िया टाइम होता है हार्वेस्टिंग करने का। ठीक है, इतनी बात समझ में आई बच्चा? चलिए, किसी को कोई डाउट हो तो फटाक से बताओ। ठीक है, किसी को कोई डाउट हो तो फटाक से बताओ। चलिए, ये आज का हमारा सेशन हो गया, पोमेग्रेनेट हमने पढ़ लिया है। ठीक है, तो इसमें सारी चीज़ें लगभग लगभग हम लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा जो अच्छे पॉइंट्स हैं वो कवर किए। अगर आपको क्लास बच्चा अच्छी लगा करे तो आप इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करो। ठीक है, जो बच्चे हमारे साथ नहीं जुड़े हैं या नए बच्चे हैं वो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि आपकी जो हम लोगों की क्लास चलती है पाँच बजे से लेकर दस बजे तक, ठीक है, कब से? फाइव पी एम से लेके दस पी एम, टेन पी एम तक, ठीक है, जो क्लास लगती है वो उसको आप ज्वाइन करें, नोटिफिकेशन पाएँ, ताकि आप हमारे साथ जुड़ सकें। ठीक है, बिल्कुल फ्री है, किसी को कोई चार्जेस नहीं देने हैं। आराम से आपको मालूम है कि यूट्यूब पे लाइव सेशन चलता है, तो देखो बहुत से बच्चे बाद में रिकॉर्डेड भी देखते हैं, मुझे पता है कि रिकॉर्डेड आप लोग देखते हो, समय का अभाव रहता होगा, देखते होगे, लेकिन आप ज़्यादा से ज़्यादा अगर लाइव सेशन में जुड़ेंगे तो उसकी एक अलग बात होती है, आपके जो डाउट्स होते हैं वो क्लियर किए जाएंगे। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं, ये Rajasthan का आपका कोर्स है और ये आपका एग्रीकल्चर कंप्लीट वीडियो कोर्स है। ठीक है, ये दोनों फाउंडेशन कोर्स हैं, ये Rajasthan के बच्चों के लिए है और ये आपका Agriculture Foundation कोर्स है। जो बच्चे परचेस करना चाहते हैं वो वाई चार सौ तैंतालीस ए कोड का इस्तेमाल करके आप परचेस कर सकते हैं। ये कोड यहाँ पे आपका लिखा रहता है और ए कोड अगर एक्टिव होगा भी तो आप उसको लगा के देख सकते हैं। सर टेलीग्राम आईडी प्लीज़, बच्चा आप टेलीग्राम पे जाके agriculture Adda247 ऑफिशियल सर्च करेंगे, आपको वहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, आप वीडियो के पिन बॉक्स में जाएंगे नीचे तो वहाँ पे भी टेलीग्राम की लिंक आपको मिल जाएगी। ठीक है, जो बच्चे नए हैं वो हमारे साथ यहाँ पे जुड़ें। ठीक है, टेलीग्राम ज्वाइन करिए, वहाँ पे आपको क्लास की लिंक मिल जाती है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। ठीक है, आपको इसको सिंपली परचेज कैसे करना है, तो ठीक है, आपको वेबसाइट पे जाना है, यहाँ पे आपको अड्डा सर्च करना है। ठीक है, आप Adda247 जैसे ही सर्च करेंगे ये सिंपली वेबसाइट आपकी खुल के आ जाएगी। ठीक है, शुभम सिंह सर ओपीएससी का syllabus यूकेएसएससी एओ के सेम है। बच्चा आ, मैंने अभी यूकेएसएससी का syllabus देखा नहीं है पूरा। ठीक है, मैं उसको एक बार देख के फिर मैं आपको जवाब दे पाऊंगा कि सेम है या नहीं है। यूपीएससी ओपीएससी का तो मैंने देखा है, ओपीएससी में तो आपके दो पेपर होंगे। ठीक है, हाँ, तो यहाँ पे आप जाएंगे, यहाँ पे आप सर्च करेंगे एग्रीकल्चर। जैसे ही आप एग्रीकल्चर सर्च करेंगे, ठीक है, जैसे ही आप एग्रीकल्चर यहाँ पे सर्च करेंगे, देखिए एग्रीकल्चर के जो भी कोर्सेज हैं वो सारे यहाँ पे हैं। मैं आपको एक बार पिन कर वो दिखा देता हूँ कि आपको कैसे यूज़ करना है कोड का। ठीक है, जैसे ही आपका कंप्लीट फाउंडेशन कोर्स है, आप यहाँ व्यू ऑफर में जाएंगे। ठीक है, जैसे ही आप व्यू ऑफर में जाएंगे, कोई मेल आईडी डालेंगे, ठीक है, और यहाँ पे वाई चार सौ तैंतालीस लगाएंगे। क्या वाई चार सौ तैंतालीस, ये कोड मैं एक्टिवेट करके देख रहा हूँ कि अगर ये कोड चल रहा है कि नहीं चल रहा है। ठीक है, हाँ चल रहा है। ठीक है, ये कोड आपका लगा है तो फोर सेवन डबल नाइन का ये बैच आपको पड़ेगा। ठीक है, तो आ, जो बच्चे हैं इसमें और भी सारे बैच हैं, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। यहाँ पे ये सारी डिटेल्स दी हुई हैं। ठीक है, ये सारे वीडियोस यहाँ पे लगे हुए हैं। ठीक है, चलिए, तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको वीडियो है फोर सेवन डबल नाइन का है, जो बच्चे परचेस करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। बाकी यूट्यूब पे आप हमारे साथ जुड़िए शाम को पाँच बजे से लेकर दस बजे, शाम को सात बजे मैं आता हूँ horticulture की क्लास के साथ। अभी अगली क्लास मैम की होगी, तो आप लोग कहीं जाइएगा नहीं, रुकिएगा ज़रूर। उसके बाद फिर आपका दूसरी मैम आएंगी नौ बजे से, तो उनकी भी क्लास करिएगा, वो भी आपके लिए कुछ ना कुछ नया लेके ज़रूर आएंगी। तो मिलते हैं फिर कल, तब तक के लिए जय हिंद।